नमस्कार, देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में हम बात करेंगे राहुल की बढ़ती लोकप्रियता से घबराई मोदी सरकार की, इंडिया गठबंधन में आए सियासी भूचाल की, कांग्रेस ने टीएमसी को लगाई अच्छी खासी फटकार, अजमल ने आईएएस आईपीएस महिलाओं को दी हिजाब पहनने की नसीहत की। बात करेंगे ईवीएम पर एक बार फिर उठे सवाल और बुलेटिन के अंत में हम जानेंगे क्या सच में भाजपा आरएसएस के लोग एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने का काम करते हैं। इसके साथ ही और भी कई महत्वपूर्ण खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राहुल को मिलनी चाहिए जेड प्लस सिक्योरिटी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखकर उठाई मांग, बोले असम पुलिस भाजपा उपद्रवियों के साथ, वहां राहुल को जान का खतरा। भारत के स्वतंत्रता सेनानी कर्पूरी ठाकुर को मिलेगा 2024 का भारत रत्न पुरस्कार, 24 जनवरी को उनकी जन्म शताब्दी पर किया गया ऐलान। कांग्रेस ने फैसले का किया स्वागत, तो वहीं कर्पूरी के बड़े बेटे रामनाथ बोले कि 36 साल का संघर्ष रंग लाया। पश्चिम बंगाल में टीएमसी अकेले लड़ेगी लोकसभा चुनाव, mamata banerjee बोली कि कांग्रेस ने सीट शेयरिंग का प्रस्ताव ठुकराया। वहीं कांग्रेस नेता अधीर रंजन ने ममता को बताया मौका परस्त, बोले हम अपने दम पर खुद लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। सबसे भ्रष्ट सीएम को अमित शाह कर रही कंट्रोल, असम में एफआईआर के बाद बोले कांग्रेस नेता rahul gandhi, कहा अगर हेमंत शर्मा केंद्रीय गृह मंत्री के खिलाफ कुछ भी बोलेंगे तो बीजेपी से कर दिए जाएंगे बाहर। सिर के बाल शैतान का धागा, आईएएस आईपीएस हो या डॉक्टर, मुस्लिम महिलाएं पहनेंगी हिजाब। एआईयूडीएफ के चीफ बदरुद्दीन अजमल ने दी नसीहत, तर्क देते हुए कहा कि ऐसे कामों में महिलाओं के बीच मुसलमान पहचान के लिए हिजाब जरूरी। हिंदू मुस्लिम पक्ष को सौंपी जाएगी ज्ञानव्यापी ईएसआई सर्वे की रिपोर्ट, वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि रिपोर्ट की हार्ड कॉपी देने के लिए कोर्ट निब में भी बनी है सहमति। 25 केस लगाए हैं, 25 और लगा दीजिए, मैं नहीं डरता, कांग्रेस नेता rahul gandhi का असम सीएम पर वार, बोले पता नहीं उनके दिमाग में कहां से आ गया कि मैं उनसे डरता हूं। कांग्रेस अच्छे से जानती है कि चुनाव कैसे लड़ना है, पार्टी सांसद अधीर रंजन चौधरी का बंगाल सीएम पर वार, बोले हमने 2 सीटों पर भाजपा और टीएमसी को हराया है, इस बार mamata banerjee की दया पर नहीं लड़ेंगे चुनाव। अयोध्या से निराश होकर वापस लौटे टीवी के राम प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होकर भी अरुण गोविल नहीं कर पाए रामलला के दर्शन। mamata banerjee हमारी दीदी, हम मिलकर लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। इंडिया गठबंधन में तकरार के बीच एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले का बड़ा बयान, बोले हम सब दीदी का बहुत सम्मान करते हैं, दीदी हमारे साथ ही रहेंगी। चंडीगढ़ मेयर चुनाव को लेकर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने आप कांग्रेस की मंजूर की याचिका, अब 30 जनवरी को चंडीगढ़ पुलिस की निगरानी में होंगे मेयर चुनाव। पुणे पहुंचा मनोज जरांगे का विरोध मार्च, बोले मराठा आरक्षण के लिए जान देने को तैयार, मुंबई में ताकत दिखाएंगे। वहीं बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में भी हुई सुनवाई।
यह सब दिखावा और पाखंड है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के बिगड़े बोल। कहा, ये लोग सोचते हैं कि वे प्राण प्रतिष्ठा करके भगवान से ही महान हैं। टीएमसी के बाद पंजाब की आम आदमी पार्टी भी अकेले लड़ेगी लोकसभा चुनाव। सीएम मान बोले कि पूरे देश में पंजाब बनेगा हीरो। लोकसभा चुनाव में जीतेंगे तेरह की तेरह सीट। अयोध्या के राम मंदिर में स्थापित नई मूर्ति का नाम होगा बालक राम। प्राण प्रतिष्ठा में शामिल पुजारी बोले, एक बच्चे की तरह दिख रहे प्रभु राम, जिनकी उम्र पाँच साल। बंगाल में फरार हुए टीएमसी नेता शेख शाहजहां के घर पहुँची ईडी की टीम, साथ में दिखे सौ से ज़्यादा सुरक्षा बल। बता दें कि 20 दिन पहले यही ईडी अफसरों पर हमला हुआ था। पीएम ने पराक्रम दिवस पर भारतवर्ष 2024 का किया अनावरण। लाल किले से कहा कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की ऊर्जा को दुनिया ने अनुभव किया है। सूर्य हो या समंदर की गहराई, हमारे लिए किसी भी रहस्य तक पहुँचना मुश्किल नहीं। एनसीसी कैडेट कार्यक्रम में शामिल हुए PM Modi, बोले यह गणतंत्र दिवस पहली बार नारी शक्ति को समर्पित, इस वजह से बेहद ही खास। बुधवार को बम्पर उछाल के साथ बंद हुआ शेयर बाज़ार। सेंसेक्स छह सौ नवासी अंकों की तेज़ी के साथ इकहत्तर हजार साठ पर हुआ बंद। तो वहीं निफ्टी दो सौ पंद्रह अंक लुढ़क कर इक्कीस हजार चार सौ तिरपन पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां, आप चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन में मच रहे सियासी घमासान, क्योंकि 2024 के आम चुनाव में अब करीब तीन महीने का ही समय रह गया है। लेकिन पश्चिम बंगाल से टीएमसी और पंजाब से आम आदमी पार्टी ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। इस बीच कांग्रेस ने भी उन्हें करारा जवाब दिया है। तो क्या है पूरी खबर, देखिए इस खास रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन पर सीट शेयरिंग का संकट दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इस बीच कुछ पार्टियों ने तो अपने तेवर भी दिखाने शुरू कर दी है। इनमें पंजाब की आम आदमी पार्टी और बंगाल की तृणमूल कांग्रेस शामिल है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने राज्य में कांग्रेस के साथ गठबंधन करने से साफ इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि हम कांग्रेस के साथ नहीं जा रहे हैं, हम पंजाब की सभी तेरह लोकसभा सीटों पर अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। वहीं तृणमूल कांग्रेस की चीफ और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने साफ कर दिया है कि उनकी पार्टी सूबे में अकेले चुनाव लड़ेगी। सूत्रों के मुताबिक ममता ने कहा कि कांग्रेस के साथ मेरी कोई चर्चा नहीं हुई। मैंने हमेशा कहा है कि बंगाल में हम अकेले लड़ेंगे। मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि देश में क्या किया जाएगा, लेकिन हम एक धर्मनिरपेक्ष पार्टी हैं और बंगाल में ही हैं। इधर प्रदेश के कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने mamata banerjee के बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने तीखा वार करते हुए कहा कि ममता मौका परस्त है, हम उनकी दया पर चुनाव नहीं लड़ेंगे। कांग्रेस अपने दम पर चुनाव लड़ना अच्छे से जानती है और हमने पश्चिम बंगाल में जो दो सीटें जीती वे टीएमसी और बीजेपी को हरा कर जीती हैं। ममता खुद कांग्रेस की दया से साल 2011 में पश्चिम बंगाल की सत्ता में आई। हालाँकि ममता ने अपने बयान में ये भी कहा है कि उनकी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और बंगाल में वे अकेले ही भाजपा को हरा देंगे, जिसका समर्थन करते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि कभी-कभी स्पीड ब्रेकर आते हैं तो कभी-कभी लाल बत्ती आती है, लेकिन इसके मायने ये नहीं है कि हम सफर से पीछे हट जाएं। हम स्पीड ब्रेकर को पार करते हैं। कल यही सवाल जब rahul gandhi से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हम mamata banerjee और टीएमसी के बिना इंडिया गठबंधन की कल्पना नहीं कर सकते। ममता की बात का समर्थन करते हुए कांग्रेस नेता ने आगे कहा कि ममता ने कल कहा था कि हम बीजेपी को हराएंगे। हमारी पार्टी इसी भावना के साथ बंगाल में प्रवेश कर रही है। बीच का रास्ता जरूर निकाला जाएगा। पश्चिम बंगाल में भी इंडिया गठबंधन चुनाव लड़ेगा और उसमें सभी पार्टियों का सहयोग होगा। सहयोग तो असम में भी खूब मिल रहा है rahul gandhi को Bharat Jodo Nyay Yatra को लेकर, लेकिन पार्टी कार्यकर्ताओं को पुलिस के साथ हुई झड़प ने भाजपा की मोदी सरकार की टेंशन बढ़ा दी है। क्या है इसके पीछे की बड़ी वजह, देखिए इस खास रिपोर्ट में। कांग्रेस नेता rahul gandhi के नेतृत्व में Bharat Jodo Nyay Yatra निकाली जा रही है। जैसे जैसे यह यात्रा आगे बढ़ रही है तो इस पर सियासत भी तेज होती जा रही है। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा और rahul gandhi के बीच छिड़ी जुबानी जंग बीजेपी और कांग्रेस के बीच टकराव की स्थिति पैदा कर रही है। मंगलवार को गुवाहाटी के शहरी इलाके में कांग्रेस को रैली की इजाजत नहीं मिली, जिसके बाद कांग्रेस कार्यकर्ताओं और पुलिस के बीच जमकर झड़प हुई। प्रदर्शन के दौरान कार्यकर्ताओं ने पुलिस की बैरिकेडिंग को तोड़ दिया। पुलिस ने भी उन पर बल प्रयोग करते हुए लाठियां बरसाई। वहीं अब राहुल की सुरक्षा को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने चिंता जताई है। खड़गे ने असम में यात्रा के दौरान सुरक्षा मुद्दों को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को एक पत्र लिखा है। पत्र में खड़गे ने पिछले कुछ दिनों सुरक्षा में हुई चूक का हवाला दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष का यह कहना है कि पुलिस की मौजूदगी में कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर हमला किया गया है। पुलिस के सामने ही बीजेपी कार्यकर्ता राहुल के काफिले के पास आए, जिससे राहुल समेत अन्य कांग्रेसियों की सुरक्षा खतरे में पड़ गई। इन सारी बातों के सबूत भी हैं, लेकिन फिर भी मामले में शामिल किसी भी शख्स को गिरफ्तार नहीं किया गया है। खड़गे ने इस मामले में गृह मंत्री से हस्तक्षेप करने का आग्रह करते हुए कहा है कि राहुल को जेड प्लस सिक्योरिटी मिलनी चाहिए। इधर rahul gandhi की Bharat Jodo Nyay Yatra का बुधवार को ग्यारहवां दिन था। इस दिन यह यात्रा असम के बरपेटा से शुरू हुई, जहां राहुल ने कार की छत पर बैठकर भीड़ को संबोधित किया। यहां एक बार फिर उन्होंने भाजपा आरएसएस पर तीखा हमला किया। उन्होंने बीजेपी आरएसएस के लोग एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं, एक भाषा को दूसरी भाषा से लड़ाते हैं, वे नफरत फैलाते हैं, हम मोहब्बत फैलाते हैं। हमने Bharat Jodo Nyay Yatra में लोगों से बात की, सबने हमसे कहा कि हिंदुस्तान नफरत का नहीं मोहब्बत का देश है। असम के मुख्यमंत्री के दिल में बहुत नफरत है। हमारी लड़ाई उनसे नहीं, उनके दिल में छिपी नफरत से है। नफरत के पीछे डर होता है और नफरत को सिर्फ मोहब्बत से खत्म किया जा सकता है। एक तरफ कांग्रेस नेता rahul gandhi नफरत को मोहब्बत से खत्म करने की बात कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर पार्टी के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह भाजपा को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए ईवीएम पर सवाल उठा रहे हैं। आखिर किस मंसूबे से दिग्विजय सिंह ईवीएम पर रोक लगाना चाहते हैं, देखिए इस खास रिपोर्ट में। देश की सबसे पुरानी पार्टियों में शुमार कांग्रेस के बड़े नेता दिग्विजय सिंह ने फिर से एक बार ईवीएम को लेकर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा है कि विश्व में बाकी जगह जहां ईवीएम का इस्तेमाल होता है वहां सॉफ्टवेयर पब्लिक डोमेन में है, लेकिन हमारे देश में जब हमने चुनाव आयोग से ऐसा करने की बात की तो उन्होंने कहा कि वह इसे पब्लिक डोमेन में नहीं रख सकते क्योंकि इसका दुरुपयोग हो सकता है। यह तो और चिंताजनक बात है कि चुनाव आयोग मानता है कि इसका दुरुपयोग हो सकता है। दिग्विजय सिंह ने अपने बयान में आगे कहा कि जब सॉफ्टवेयर ही हमारे वोट को प्रभावित कर सकता है तो फिर सॉफ्टवेयर ही तय करेगा कि सरकार किसकी बनेगी। सॉफ्टवेयर बनाने वाला या सॉफ्टवेयर डालने वाला तय करेगा कि सरकार किसकी बनेगी। क्या 140 करोड़ वाले देश में हम ये स्वीकार करेंगे कि चंद लोग तय करेंगे कि सरकार किसकी बनेगी? दिग्विजय ने आगे कहा कि मैं कई बार कड़ी बात बोलता हूँ, कई बार मेरी पार्टी भी मुझ पे भरोसा नहीं करती, बाद में जब सच साबित होता है तो चीजों पर लोगों को भरोसा होता है। मेरा आरोप है कि चुनाव आयोग नरेंद्र मोदी के दबाव में काम कर रहा है। आप जो चाहे मुझे सजा दें, मुझ पर जो कार्रवाई करनी है कर ले, लेकिन मैं चाहता हूं कि वोट जिसे डालूं वो उसी को जाए। क्या आपको भी लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ईवीएम का गलत इस्तेमाल कर रही है? कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश और दुनिया की ताजा खबरों की तुरंत अपडेट पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और ट्विटर फेसबुक पर हमें फॉलो करें, जिसकी लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी गई है।